ज़िंदगी में अगर आप कुछ करना चाहो और उसको करने का मौका मिले तो इससे बड़ी खुशी की बात और कुछ भी नहीं हो सकती। Hello everyone and welcome back to the new vlog. कैसे हैं आप सभी? सो फ्रेंड्स, आज दिन है सोमवार का, तारीख है 16 अक्टूबर और आज है सेकंड नवरात्रा, मतलब दूसरा नवरात्रा है आज। तो सुबह जो है ना स्कूल गई थी और मतलब आज उर्वी के पापा नहीं गए थे ड्यूटी, तो हम लोग सबने मतलब अपना लंच सुबह ऐसे ही मतलब जो भी था अचार पराठे वगैरह वो मैं लेकर चली गई थी। लेकिन अभी जो है ना आई हूँ स्कूल से, तो बस आते हैं, आने के तुरंत बाद ही मैं लग गई हूँ यहाँ पर काम में। तो मतलब बना रही हूँ खाना और खाने में बनाऊँगी आलू की सब्ज़ी। जो आलू जो है ना तो कुछ एक्स्ट्रा उबाल दिए थे रात को, तो वो रखे हुए थे ऐसे फ्रिज करके रख दिए थे। फिर जस्ट उसके बाद सीधा जो है ना उनको मतलब छिलके नहीं उतारे थे उसके, छीले नहीं थे आलू, ऐसे बगैर छीले रख दिए थे। तो बस उसके बाद जो है ना उनको छील दिया था इतने। और धैर्य जो है ना आज उसके पापा के पास ही था, तो आज वो पूरा दिन घर पर ही थे। तो बस यहाँ पर आलू की सब्ज़ी बना रहे। तो आलू की सब्ज़ी बिल्कुल नॉर्मल सी, जो भी मतलब टमाटर और हरी मिर्च, बस यही दो चीज़ें डलती हैं आजकल, क्योंकि लहसुन प्याज का बंद है और लहसुन प्याज नहीं डल रहे हैं ना सब्ज़ी में, तो इसी वजह से बिल्कुल नॉर्मल सी सब्ज़ी बननी थी। और इधर सब्ज़ी जो है ना छोंक भी दी है अच्छे से, और उसके बाद जो है ना साथ के साथ धनिया कट कर रही हूँ। तो मतलब ये था कि सुबह जो है ना इतना अच्छे से मतलब लंच वगैरह टिफ़िन वगैरह नहीं कर पाए थे, और मेरा स्कूल भी जल्दी का है, बारह बजे तक मैं आ जाती हूँ, kavya भी मेरे साथ आ जाती है, उर्वी भी आ जाती है, तो इसी वजह से लंच वगैरह मैंने थोड़ा बहुत बच्चों के लिए एडजस्ट कर दिया था। और मैं कुछ फ्रूट्स वगैरह लेकर चली गई थी, क्योंकि आकर ही मुझे लंच जो है ना बनाना था। तो यहाँ पर सब्ज़ी जब तक बन रही है ना तब तक आटा लगा लेती हूँ। तो आटा वाटा सब लगाने के बाद ना इतने सब्ज़ी जो है ना बन गई थी। तो कढ़ाई में जो है ना कल कूटू के आटे की रोटी मतलब पूरियाँ बनाई थी ना, तो उसी का जो तेल था ना वो अभी तक रखा हुआ था कढ़ाई में एज it is. तो मैंने उसको ढक के ढक्कन ढक के रखा हुआ था, तो आके बस मैंने उसको चढ़ाया है। और यहाँ पर जो है ना मतलब तेल वगैरह गर्म हो गया था, तो मैंने फटाफट से पूरियाँ ही सेक दी थी। तो मतलब पूरियाँ सेकने का कोई प्लान तो था नहीं, लेकिन इन्होंने बोला कि अब है लगे हाथ तो यहाँ पर पूरियाँ ही बना दो, क्योंकि फिर रोटियाँ बनाने में टाइम भी लगने वाला है। और दूसरी बात, आलू की सब्ज़ी के साथ पूरियाँ ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं बच्चों को भी, मुझे भी और इनको भी। तो इसी वजह से मैंने फटाफट से जो है ना पूरियाँ ही बना दी थी। तो यहाँ पर तेल बस पूरी प्रेशर पे था, मतलब गरम था, अच्छे से गरम कर दिया था तेज़, और उसके बाद जो है ना सीधे फटाफट से गर्मा गर्म पूरियाँ उतार दी थी। इधर सब्जी में भी धनिया ऐड कर दिया था, तो धनिया डालने के बाद उसे पाँच से दस मिनट पकाना होता है, बस वही है। धनिया अच्छे से पक जाए, फिर उसके बाद जस्ट मैं यहाँ पर जो है ना खाना दूध दे दूँगी इनको। तो जी ये था कि मतलब पूरियाँ वगैरह रात भी खाई थी, लेकिन अब भी खाई थी। लेकिन आजकल जो है ना बगैर लहसुन प्याज के सब्ज़ी बन रही है ना, तो साथ के साथ पूरियाँ ही टेस्टी लगती हैं, और रोटियाँ वगैरह बच्चे भी कम खाते हैं और ये भी कम खाते हैं।
तो जी यहाँ पर खाना रेडी हो गया है। तो ये देखिए आप ये दोनों चीज़ें रेडी हैं। तो आइए आप लोग भी खा लीजिए। इनकी प्लेट्स वगैरह तो रेडी कर दी है मैंने। अब सबसे पहले ये खाएंगे, फिर उसके बाद बच्चे भी इन्हीं के साथ खा लेंगे। तो जी बस खाना वगैरह हो गया हमारा। और फिर जस्ट उसके बाद किचन जो है ना सुबह मतलब जितना हो पाता है, जैसे बर्तन वगैरह मैंने साफ़ कर दिए हैं और उनको टोकरी में ऐसे छोड़ के चली जाती हूँ तो वो सब हो जाता है। लेकिन बिल्कुल जो कंप्लीट फिनिशिंग होती है वो जैसे बर्तन वगैरह भी मैं एग्जैक्ट मतलब रैक में लगा दूँ वो नहीं हो पाता सुबह सुबह। तो मैक्सिमम तो काम मैं करके ही जाती हूँ, जैसे साफ़ वगैरह बर्तन साफ़ करके जाती हूँ और किचन क्लीन वगैरह करके जाती हूँ। लेकिन जब बर्तन है ना ये उनकी जगह पर अरेंज नहीं हो पाते हैं, तो इसके लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसी वजह से वो नहीं हो पाता। तो बस अभी उनको अरेंज कर रही हूँ। तो जी अभी टाइम हो गया है, करीब तीन बज गए हैं। तो मतलब खाना वगैरह खाने के बाद कुछ देर तक मतलब आधे से पौने घंटे मैंने आराम किया है, धैर्य को सुलाया है और तब जो है ना अभी आ गई हूँ कपड़े धोने। तो मतलब मशीन के दो स्लोट चले थे कम से कम, क्योंकि कपड़े जो है ना हो गए थे ज़्यादा और ऊपर से ड्रायर भी ख़राब है, तो इसी वजह से जितना हो सकता है ना उतने धो देती हूँ जल्दी जल्दी से, तो धुल जाते हैं तो ठीक रहता है, क्योंकि मुझे ही नहीं होता, इससे प्रेशर ठीक रहता है। तो मतलब पहले जो है ना छोटे छोटे कपड़े मैं इसमें डाल दे रही हूँ, सर्फ लगा दिया है इसमें, तब तक जो है ना इनके पापा बना रहे हैं चाय। तो मतलब चाय वगैरह पीने के बाद ना फिर इसके बाद जो है ना इनको अच्छे से खंगाल वंगाल दूँगी कपड़ों को। तो बच्चों की ड्रेसेस हैं और दो दिन के हमारे कपड़े हैं, क्योंकि अभी मैंने सैटरडे को कपड़े धोए थे और संडे और मंडे हुआ है आज, तो दो ही दिन के कपड़े हैं। और लेकिन दो ही दिन में कपड़े बहुत हो जाते हैं, जब तीन बच्चे होते हैं उसके साथ जो है ना कपड़े उनके साथ ही उनके हिसाब से होते हैं, तो इसी वजह से कपड़े थे कम से कम दो स्लॉट तक घूमे गए थे, इतने कपड़े तो थे। तो जी यहाँ पर जो है ना ये मतलब हैंड वॉश अभी अभी बनाया था, तो बस मैं इसको चेक कर रही थी कि कैसा बना है, तो ठीक ठाक है। बाकी आज इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा हो गया है। तो अभी आ गई हूँ कपड़े सुखाने जा रही हूँ ऊपर छत पे, और ये लेकर आए हैं, मैं अपना लेकर आई हूँ ट्राईपॉड। तो ये बस ले ला कर रख रहे थे, क्योंकि मेरी जो है ना तबीयत थोड़ी सी ख़राब होने वाली है मुझे लग रहा है, क्योंकि मेरे कमर में बहुत ज़्यादा दर्द है इसी वजह से। तो मतलब शायद सुबह से आकर इतना काम किया है, क्योंकि नॉर्मली तो ये होता है कि मतलब मैं लंच वगैरह लेकर जाते हैं तो दोपहर में आके कुछ नहीं बनाना होता है, जो भी हो रखा होता है उससे हम चला लेते हैं काम। लेकिन आज ये घर पर थे तो खाना वगैरह बनाया और मतलब तो प्रेशर भी थोड़ा ज़्यादा हो गया काम का, तो बस इसी वजह से। तो जी बस अभी आ गए हैं छत खाने। तो यहाँ पर जो है ना ये मतलब हवा बहुत तेज़ चल रही थी आज, ऐसा लग भी रहा था कि कहीं बारिश वगैरह हुई है, तो बस इसी वजह से ना बहुत ज़्यादा तेज़ हवा चल रही थी। और साथ के साथ ही मुझे चिमटियाँ वगैरह भी साथ के साथ ही लगानी पड़ रही थी। वो क्या है ना कि मतलब अगर एक भी कपड़ा मतलब रह गया ना बगैर चिमटी के तो वो फिर पता नहीं है कहाँ पाएगा। तो यही है कि पता नहीं किसकी छत पे जाएगा और कहाँ मिलेगा भी या नहीं मिलेगा इसका नहीं पता। तो जी बस यहाँ पर अच्छे से मैंने चिमटियाँ लगा दी हैं और लग भी रहा था कि मतलब एक दो घंटे में ही ना कपड़े जो है ना सूख ही जाएंगे, क्योंकि मौसम जो है ना बहुत ठंडा हो चुका था।
कैसे सुकड़ रहे हो?
मैं तो ले ना सकती ना छुट्टी, नहीं नहीं बार बार अच्छा ना लगता, सर जी कभी क्या लग जाओ। अभी सेकंड सैटरडे की भी ली थी मैंने, इसकी पीटीएम के मारे।
मेरी सब ये खुद इस पे चिपट गई।
ये क्या था? तो जी बस यहाँ पर जो है ना मतलब कपड़े वगैरह सुखाए, कुछ देर तक हम छत पे रहे, उसके बाद जस्ट आ गई थी मैं नीचे। और मतलब आज सुबह जब मैं गई थी तो धैर्य सोया हुआ था तो बेडशीट वगैरह भी नहीं ठीक हो पाई थी। तो मतलब क्योंकि धैर्य को छोड़ के गई थी तो इसी वजह से उसको उठाया नहीं। तो बस अभी आके बेडशीट को भी झाड़ दिया है और अब जो है ना करूँगी झाड़ू और पोछा। तो मतलब झाड़ू तो पूरे घर में ही लगेगी, लेकिन पोछा सिर्फ यहीं पे लगेगा जहाँ पर मैंने चौकी लगाई हुई है। तो मतलब बच्चे वगैरह घूमते हैं और मैं भी घूमती हूँ, ज़्यादा तो नहीं तो, लेकिन चाहे भले ही हम कब चप्पलें नहीं पहनते, लेकिन फिर भी जो है ना रेत वेत सा थोड़ा बहुत आ जाता है। और आजकल तो आंधी इतनी चल रही है ना तो बहुत ज़्यादा से रेत हो गया। तो जी बस, और शाम की वजह से सफाई तो करनी होती है क्योंकि माता जी की आरती होने वाली है, तो बस इसी वजह से सफाई तो करनी ही है। तो बस कमरे को मैंने ठीक ठाक कर दिया है और अभी यहाँ पर भी झाड़ू लगा दी है। तो फटाफट से एक पोछा भिगो के ना उसको भी लगा देती हूँ, तो थोड़ी सफाई हो जाएगी और मेरी पूजा भी अच्छे से हो जाएगी। तो जी ये शाम का वक्त है, करीब मतलब बज गए थे सात। तो मैं गई थी मार्केट, थोड़ा सा मुझे अपने लिए सामान लेना था और थोड़ा सा घर के लिए। तो मेरा जो अपना सामान है वो तो मुझे मिल गया, उसमें से एक आध सामान जो भी था मतलब ज़रूरी वो मुझे मिल गया। और मतलब एक लेगी वगैरह लेनी थी और बच्चों की दो तीन टी शर्ट, जैसे अब सर्दी आ गई है ना तो मतलब बच्चों के स्लीव्स वाले टी शर्ट चाहिए अब तो, जो फुल स्लीव्स के होते हैं वो चाहिए। और कुछ जो घर के सामान जो एक आध थे ना वो ख़त्म हो गए, जैसे चावल बेसन वगैरह ये थे नहीं। और मतलब आजकल लहसुन प्याज नहीं बन रहे हैं तो सोच रही हूँ कढ़ी वगैरह बना लूँ, तो साथ के साथ बेसन भी ले आई। और साथ ही साथ जो है ना सब्जियाँ जो मतलब हमारे यहाँ पर मार्केट लगती है आ, मंडे मार्केट, तो बस सब्जी भी ले आई थी मैं। और यहाँ पर उन्हीं को डब्बों में डाल के रख रही हूँ। तो जी बस अभी बारी आ गई है रात के खाने की। तो रात के खाने में अब दिन में आलू की सब्ज़ी जो बनाई थी वो ऐसी की ऐसी रखी हुई थी, और क्योंकि लाल मिर्च की सब्ज़ी थी तो दोनों टाइम इजीली खा लेंगे। और बस चावल बनाने मुझे नमक के, वो भी वाइट वाले, तो वो इसीलिए क्योंकि अब एक टाइम पूरी खा ली थी तो उस सब्ज़ी से दोबारा से या तो रोटी पूरी नहीं खाई जाएगी, तो उन्होंने बोला कि चावल बना लेना। और ये गए हैं बच्चों को लेकर घुमाने, पता नहीं कहाँ गए हैं, मुझे तो बोल रहे थे कि मैं आ जाऊँगा एक घंटे में, और दोनों बच्चियों को लेकर गए हैं, धैर्य मेरे पास है, और चले गए। मतलब बोल रहे थे कुछ देर के लिए जाने दो, तो मैंने कहा चले जाओ, इतने मेरा काम भी जो है ना निपट जाएगा, जो भी मतलब मेरा काम रहता है। अब इस बीच जो है ना जब तक ये गए उस तब तक मैंने बहुत सारे काम अपने निपटा लिए। तो पहले तो सबसे पहले चावल ही छोंक दिए थे और सब्जी को अच्छे से गर्म कर दिया। तो मुझे नमक हल्का कम लगा था सब्जी में, तो मैंने नमक जो है ना डाल दिया।
इधर चावल भी जो है ना ज़ीरा राइस थे तो जो पका हुआ तेल था ना कढ़ाई में उसको थोड़ा सा डाल दिया और कढ़ाई भी जो है ना अब साथ के साथ साफ़ कर दूँगी। तो कढ़ाई को साफ़ करने में लगेगा आज टाइम, तो वो तो साफ़ हो गई है। अभी ये कपड़े जो है ना सूख गए थे तो मतलब ये छत पे से लेकर आ गए थे, यही लेकर आ गए थे, मतलब इनको ही बोल दिया। तो बस अब इनमें से जो है ना ड्रेसेस वगैरह वो अलग कर रही हूँ, क्योंकि साथ के साथ प्रेस करके भी रख दूँगी, क्योंकि अभी मेरे पास टाइम है। तो तब तक जो है ना इनके बाकी के कपड़ों को मैं तय वगैरह लगा के रख दूँगी। और इधर धैर्य और रोहन मेरे पास है, दोनों दोनों खेल रहे हैं आराम से और इनका कुछ नहीं पता कब ये लड़ पड़े, इनका सच में कुछ नहीं पता होता। एक मिनट में ये लड़ते हैं और एक मिनट में एक हो जाता। तो जी बस अभी यहाँ पर जो भी प्रेस के कपड़े थे वो तो निकाल लिए हैं और बाकी के कपड़ों को उठा के रख दूँगी तय लगा के, और जो भी मुझे पहनना है उसको भी साथ के साथ प्रेस करके रख दूँगी, क्योंकि सुबह ज़रूरी नहीं है कि मुझे टाइम मिले, कभी कभार नहीं भी मिलता है, तो बस इसी वजह से ना आ, रात को ही प्रेस करके रख देती हूँ। तो ये वाला कुर्ता मुझे और ये ड्रेस बच्चों की प्रेस करनी है। तो जी ये था मेरा आज का छोटा सा वीडियो। कैसा लगा आपको वीडियो? पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब।